Hello everyone, welcome to Maths classes by KV Teacher. Students, in this video we are going to start exercise 3.3 of class 7th maths. Third exercise में जो कॉन्सेप्ट आपका कवर हुआ है that is bar graph. Bar graphs के बारे में आपने सिक्स क्लास में भी पढ़ा है। ये ग्राफ जो है इसमें रेक्टेंगुलर बार्स होते हैं और उनकी हाइट के कॉरेस्पॉन्डिंग जो नंबर है उससे आपको इन्फॉर्मेशन पता लगती है। तो बार ग्राफ को रीड कैसे करना है, क्वेश्चन में आपको हो सकता है बार ग्राफ दिया हो और उसके बेसिस पर कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे हो, या फिर हो सकता है कोई इन्फॉर्मेशन आपको दी हो और उसके बेसिस पर आपको बार बनाना हो। तो बार्स बनाने में क्या स्केल लेना है, किस तरीके से बनेगा, कैसे बार्स को रीड करना है, ये हम एक्सरसाइज में सीखेंगे। Very first question is use the bar graph. Figure 3.3 में जो बार ग्राफ आपको दिया हुआ है इसको यूज करके इन क्वेश्चन के आंसर्स आपको देने हैं। Which is the most popular pet. अब यहाँ पर देखिए आपको पेट एनिमल्स दिए हुए हैं और इधर स्टूडेंट्स दिए हुए हैं। जैसे कि डॉग्स की अगर हम बात करें, ये डॉग का बार है ये वाला। कितने बच्चों को डॉग्स पसंद है, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग आप नंबर देखिए कौन सा है, 8, यानी कि 8 बच्चों को डॉग्स पसंद है एज पेट। कैट्स कितनों को पसंद है, यहाँ तक बार की हाइट है, इसके कॉरेस्पॉन्डिंग 10 नंबर्स हैं, नंबर है, यानी कि 10 बच्चों को रैबिट्स पसंद है, 2 बच्चों को। अब इसमें हैमस्टर्स को अगर आप देखेंगे इसका बार यहाँ तक है, कहने का मतलब है ये बीच की वैल्यू 4 और 6 के बीच में इसका बार है, 4 और 6 के बीच में नंबर कौन सा आता है, 5, यानी कि हैमस्टर 5 स्टूडेंट्स को पसंद है। नेक्स्ट अदर एनिमल में बार यहाँ तक है और ये जो बार है ये 2 और 4 के बीच में, यानी कि 3 स्टूडेंट्स को, 2 और 4 के बीच में 3 नंबर आता है, 3 स्टूडेंट को, बाकी कोई अदर पेट पसंद है। क्वेश्चन पूछा है मोस्ट, मोस्ट पॉपुलर पेट, तो मोस्ट पॉपुलर यानी कि सबसे बड़ा बार किसका है, the answer will be cats. Most popular pet जो है वो कैट्स हैं। How many students have dogs as pet, अच्छा कितने बच्चों के पास है ये, तो कितने बच्चों के पास डॉग्स है एज पेट। डॉग्स का बार देखिए कहाँ तक है, यहाँ तक, और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग नंबर क्या है, 8, तो यानी कि 8 बच्चों को डॉग्स पसंद है। Next question is read the bar graph 3.4, इस बार ग्राफ को रीड करिए, which shows the number of books sold by a book store during 5 consecutive year. 5 साल लगातार एक बुक स्टोर ने कितनी बुक्स बेची आपको वो दिया हुआ है और उसके बेसिस पर आपको क्वेश्चन के आंसर्स देने हैं। जैसे अगर हम बात करें 1989 में कितनी बुक्स बिकी है, देखिए ये थोड़ा सा आपको इस तरीके से देखना पड़ेगा, बार की जो हाइट है वो यहाँ तक है, मतलब मिड में नहीं है, बीच में नहीं है, थोड़ा सा ऊपर है। और ये जो इन्फॉर्मेशन है इसमें 100 टू 200 नंबर्स आपको दिए हुए हैं। तो ये जो लाइन है ये कौन सा नंबर शो करेगी, अगर बिल्कुल मिड में होता यहाँ पे तो नंबर होता 150, क्योंकि 100 और 200 के बीच में 150 होता है। अब ये 150 और 200 के भी मिडल में है, तो 150 और 200 के बीच में क्या होता है, 175।
ओके, इसका वन फोर्थ पार्ट है ये। Hundred, one twenty five, one fifty, one seventy five, two hundred. तो यानी कि ये जो बार है ये वन सेवेंटी फाइव को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें नाइनटीन नाइन्टी की, तो स्केल लीजिए एक स्केल से यहाँ से स्ट्रेट लाइन जब आप ड्रॉ करेंगे, लाइन एक्चुअली ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, स्केल ही रख लीजिए और कॉरस्पॉन्डिंग जब आप नंबर देखेंगे तो इसमें आपको पता लगेगा ये 500 से थोड़ा सा कम है, मतलब आप इसको फोर, लेकिन हाफ में नहीं है, 475 ले सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से ये आपको रीड करना है। क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। About how many books were sold in 1989, 1990 और 92। 89, 90 और 92 में कितनी बुक्स बिकी हैं? सबसे पहले बात करते हैं 1989 की। 1989 का बार यहाँ तक है, जैसा मैंने कहा लगभग वन फोर्थ अगर आप इसके चार पार्ट करते हैं पूरे इसके ग्राफ के, तो ये वन फोर्थ पार्ट ऊपर रह जाता है, यानी कि ये कितना होगा 175 अप्रॉक्स। इसमें आपको एग्जैक्ट आंसर नहीं मिलेगा, तो आप लिखेंगे कि number of books sold in 1989 is about 175। 1990 की अगर बात करें, 1990 अगेन हाफ से ऊपर जा रहा है तो 475, 400 और 500 के बीच में, लेकिन हाफ से ऊपर है तो 475। 1992 की अगर बात करें, स्केल से आप स्ट्रेट लाइन जब ड्रॉ करेंगे तो आप देखेंगे कि ये 200 से थोड़ा सा ऊपर है, हाफ से नीचे है, तो वन फोर्थ पार्ट जो है उसको आप 25 मान लें, क्योंकि 25 फोर ज़ार हंड्रेड होते हैं, तो इसमें आप क्या लिखेंगे 225। तो 1992 में 225 बुक सोल्ड हुई है अबाउट, लगभग। Next question, in which year were in which year were about 475 books sold? किस ईयर में 475 बुक्स सोल्ड हुई है? 475 मतलब यहाँ तक लगभग, तो यहाँ तक देखिए कौन सा ग्राफ है, 1990 में। सो इन 1990 अबाउट 225 बुक, 225 मतलब 200 से 25 ऊपर, ये यहाँ तक कौन सा ग्राफ है, 1992 का। ये वैसे हमने ऊपर आंसर भी कर दिए थे इनके। नेक्स्ट है, in which year were fewer than 250 book sold? 250 से भी कम, 250 कहाँ है, यहाँ पर, इससे भी कम मतलब इससे भी छोटा बार कौन सा है, 250 से लेस, 1992 एंड 1989। तो ये दोनों ही आप लिखेंगे क्योंकि इसने ईयर्स प्लूरल में ही पूछा है, 1989 and 1992। Explain how you would estimate the number of books sold in 1989। आपको एक्सप्लेन करना है 1989 में कितनी बुक्स बिकी, ये आप कैसे आपने कैलकुलेट किया। तो आंसर 4 आप लिखेंगे, 1989 का जो बार है, height of 1989 bar is between 100 and 200। देखिए इसका जो बार की हाइट है वो 100 और 200 के बीच में है, but it is more than half.
but 100 and 200 this is it is more than half, ये हाफ से ज़्यादा है। तो कहने का मतलब ये है मो ये जो वैल्यू है आपकी ये ज़्यादा है 150 से, it is more than 150 but less than 200। ये मोर देन का साइन होता है, ये लेस देन का। 150 से ज़्यादा, 200 से कम, so it is approx, approx मतलब लगभग, एग्जैक्ट नहीं, अप्रॉक्सीमेटली 175 है। ऐसे हमने इसको समझा। किनके बीच में पहले वो देखा, फिर देखा कहीं हाफ में तो नहीं है, नहीं हाफ से तो ज़्यादा है, तो हाफ के और 200 के मतलब 150 के और 200 के बीच में है तो 175 है। हाफ होता तो हम इन दोनों के बीच में 150 निकाल लेते, यहाँ पर होता तो हम 100 और 150 के बीच में 125 ले लेते। इस तरीके से हम बार्स को रीड करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है number of children in six different classes are given below. नीचे आपको छह अलग अलग क्लासेस के बच्चे दिए हुए हैं। फिफ्थ क्लास में 135 चिल्ड्रन है, सिक्स में 120, 90, 100, 90, 80। इस डेटा को आपको ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना है। तो जब भी आपको बार ग्राफ बनाना होता है सबसे पहले एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लीजिए स्केल से, उन पे वन वन सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर ये कट लगा लीजिए स्केल से देख के। ध्यान रखिएगा गैप्स जो है वो सभी में सेम होने चाहिए। सिमिलरली आप यहाँ पर भी कर लेंगे। ये आपका वाई एक्सिस होता है, इसको हम वाई बोलते हैं, और ये आपका एक्स एक्सिस होता है। एक्स एक्सिस पे आप वो शो करते हैं कि ये किस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन है, और वाई एक्सिस पर आप हमेशा नंबर्स शो करते हैं। जैसे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको क्लास की दी हुई है और नंबर ऑफ चिल्ड्रन आपको बताए हुए हैं, तो यहाँ पर आप नंबर ऑफ चिल्ड्रन लिखेंगे, यहाँ पर आप क्लासेस लिखेंगे। ओके, चलिए ये क्लासेस हैं हमारी। बार जो बनेंगे वो क्लासेस के बनेंगे और इन्फॉर्मेशन जो है क्लासेस में वो नंबर ऑफ चिल्ड्रन की है कि कितने बच्चे हैं वहाँ पर चिल्ड्रन। क्लासेस कौन सी है हमारी, फिफ्थ, सिक्स, सेवेंथ, एट्थ। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट गैप को हमेशा छोड़ देंगे, ये फिफ्थ है आपका, इसको फिर से स्किप करेंगे। नेक्स्ट बार हम सिक्स को देंगे, इसको छोड़ दीजिए, सेवेंथ, एट्थ, एक को छोड़ के नाइन्थ, टेंथ तक है I think, तो थोड़ा सा इसको एक्सटेंड कर लेते हैं, फिर इसको रहने दीजिए। नेक्स्ट बार आपका टेंथ क्लास का होगा। मेन जो चीज़ है अब इसमें आपकी वो ये है कि वाई एक्सिस पे हम स्केल कितने का चूज करें। उसके लिए आपको हाईएस्ट वैल्यू देखनी होती है अपनी इन्फॉर्मेशन में। हाईएस्ट वैल्यू कौन सी है, 135। अब 135 में आप 1 2 3 4 5 6 तो नहीं लिख सकते, क्योंकि 135 जाने के लिए तो फिर बहुत बड़ी आपको कॉपी चाहिए होगी। और गैप आप जानते हैं हमेशा या तो 1 का होगा या 2 का होगा या 5 का, या फिर 10 का, 20 का, 50 का, 100 का, 200 का, 500 का, मतलब 1 टू 5 के गैप्स में ही हमेशा रहता है। ऐसा नहीं है कि आप 4 4 का गैप ले लेंगे, 3 3 का गैप ले लेंगे, वो नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर आप जानते हैं बार ग्राफ अगर आपने देखा है 10 पार्ट्स में वो डिवाइडेड होता है और 10 1 2 और 5 के टेबल में ही आता है। उसके बाद 10 उसके मल्टीपल्स और फैक्टर्स दोनों में ही आप इनको डिवाइड कर सकते हैं। खैर उतना डिटेल में हम नहीं जाएंगे, बस आप इतना याद रखिएगा वन टू फाइव या फिर टेन ट्वेंटी फिफ्टी। तो वन का तो हो नहीं सकता, बहुत बड़ा हो जाएगा। टू से भी वन थर्टी फाइव जाने में बहुत बड़ा होगा, फाइव से भी, तो टेन ट्वेंटी या फिफ्टी। फिफ्टी में बहुत छोटा ग्राफ बनेगा, फिफ्टी हंड्रेड वन फिफ्टी। अब तीन इतना सा ग्राफ तो हमें नहीं बनाना है, तो आप इसमें लगभग टेन का ले लीजिए। हाइट ना बहुत ज़्यादा होनी चाहिए ना बहुत कम होनी चाहिए, ये आपको देखना है जब आप बार बनाएं। तो टेन ट्वेंटी थर्टी का गैप ले लेते हैं, आपको वन फोर्टी तक जाना पड़ेगा, हो जाएगा इजीली। फोर्टीन नंबर्स आप इस पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो यहाँ पर आप लिखेंगे ten twenty thirty forty fifty, this is sixty seventy eighty ninety hundred hundred and ten hundred and twenty, थोड़ा सा और एक्सटेंड कर लीजिए, one thirty and one forty. Okay, ये हमारा बार ग्राफ तैयार है। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, एक्स एक्सिस पे बार के नाम होते हैं, ये हमारा फिफ्थ है, ये पूरा, ये गैप सिक्स्थ का है, ये गैप सेवेंथ का है, ये एट्थ का है, ये नाइन्थ का है, ये टेंथ का है। लेकिन वाई एक्सिस पे नाम जो होते हैं वो पॉइंट के होते हैं, ये टेन है, ये ट्वेंटी है, इसमें ये नहीं कि यहाँ से यहाँ तक टेन है। क्लियर है? अब बार ग्राफ बनाना स्टार्ट करते हैं। फिफ्थ क्लास में कितने बच्चे हैं? वन थर्टी फाइव। तो फिफ्थ क्लास का जो बार आप बनाएंगे, रेक्टेंगुलर बार, उसको वन थर्टी फाइव की हाइट तक बनाएंगे। स्केल लीजिए और वन थर्टी फाइव ये है, यहाँ से यहाँ तक फाइव तक ज्वाइन कर दीजिए, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए। थोड़ा सा लेफ्ट में चला गया, okay wait a minute, like this. one thirty five, क्योंकि आप जानते हैं वन थर्टी और वन फोर्टी के बीच में होगा, इसलिए हमने बीच तक लाइन ड्रॉ की है। एक और लाइन ड्रॉ करिए दूसरी साइड से, यहाँ से, और उस बार को भी वन थर्टी फाइव तक स्ट्रेट लाइन आप ड्रॉ करेंगे और ऊपर इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। ये आपका बार बन गया वन थर्टी फाइव फिफ्थ क्लास का। सिक्स क्लास में कितने बच्चे हैं? वन ट्वेंटी, तो इसका बार बनाएंगे आप वन ट्वेंटी की हाइट तक। सिक्स क्लास यहाँ से स्टार्ट करेंगे, वन ट्वेंटी ये रहा, सो एक स्ट्रेट लाइन, फिर सेकेंड लाइन यहीं से ही वन ट्वेंटी की हाइट तक, और then उसके बाद इन दोनों को आप ज्वाइन कर देंगे। ये सिक्स क्लास का बार है। सेवन क्लास में कितने बच्चे हैं? नाइन्टी फाइव, मतलब इसका बार बनेगा नाइन्टी और हंड्रेड तक। तो इस तरीके से आप इसको कंप्लीट करते हैं नाइन्टी और हंड्रेड के बीच में। स्केल से देख लेना, जैसे कि ये हमने बनाया है तो ये नाइन्टी और हंड्रेड के बीच में होना चाहिए। सेवन, दूसरा बार यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद ऊपर से इसको ज्वाइन कर देंगे। ये थर्ड बार है हमारा। यहाँ पर थोड़ा एग्जैक्ट नहीं आ रहा क्योंकि ऑब्वियसली स्केल से ये नहीं किया है मैंने। जब आप स्केल से करेंगे तो सभी बार की जो विड्थ है वो सेम होती है। एट्थ क्लास में हंड्रेड बच्चे हैं तो एट्थ क्लास का बार आप हंड्रेड तक बनाएंगे एंड ऊपर से इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। Eighth class. Next ninth class में नाइन्टी स्टूडेंट्स हैं, सो नाइन्टी, गैप सभी के बीच में सेम रहता है नाइन्टी। और टेंथ क्लास में एटी स्टूडेंट्स हैं, सो ग्राफ आपका बनेगा एटी तक।
eighty. Okay, ये आपका बार ग्राफ है। कई बार थोड़ा सा अच्छा दिखाने के लिए आप इसमें कोई डिज़ाइन भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसमें आपने लाइंस ड्रॉ कर दी कि ये सिक्स क्लास का है, यहाँ पर आपने डॉट्स लगा दिए सेवेंथ क्लास का है। ये कीज़ होती है जो बाद में क्लास में यूज़फुल होगी आपकी। ये सेवेंथ का आपने बना दिया, एट्थ में क्रॉस लगा दीजिए, नाइन्थ में स्टार बना दीजिए एंड टेंथ में कुछ भी, मान लीजिए टेंथ में आपने राइट ये कर दिए। ओके, तो बार अलग से दिखे, बस उसके लिए ये हमने बना दिया। ये बना है आपका बार ग्राफ। ओके, इन्फॉर्मेशन ज़रूर लिखनी है कि नीचे क्लासेस हैं, यहाँ पर ये है। स्केल कैसे चूज़ करना है वो इंपॉर्टेंट है, और बार्स तो आप जानते ही हैं, दो इक्वल बार बनाइए और ऊपर से उनको ज्वाइन कर दीजिए। अब क्वेश्चन देखिए क्या है, how would you choose your scale, कैसे आपने स्केल चूज़ किया। स्केल हमने चूज़ किया है टेन का, वो मैं आपको समझा चुकी हूँ। स्केल बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसमें। कोई बच्चा अगर फिफ्टी का चूज़ कर ले, वैसे ट्वेंटी का भी आप कर सकते हैं, ट्वेंटी अगर किसी बच्चे ने किया, ट्वेंटी, फोर्टी, सिक्सटी, वो भी सही रहेगा। Next answer the following question, which class has the maximum number of children, सबसे ज़्यादा बच्चे किस क्लास में हैं। तो टेबल से देखने में थोड़ा आपको टाइम लगेगा, लेकिन बार से तो सबसे बड़ा बार किसका है, फिफ्थ क्लास का, तो फिफ्थ क्लास में सबसे ज़्यादा बच्चे हैं, फिफ्थ। एंड द मिनिमम और सबसे कम किसमें, सबसे छोटा बार किसका है, टेंथ क्लास का, सो टेंथ में सबसे कम है। Find the ratio of number of class, number of students of class six to class eight. Six class और एट्थ क्लास के बच्चों का रेशो बताइए कितना है। रेशो सिक्स क्लास में कितने बच्चे हैं, वन ट्वेंटी, एट्थ में कितने हैं, हंड्रेड। रेशो आपने प्रीवियस क्लास में भी किया है। अपॉन में लिखना होता है, उनको शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखना होता है, ट्वेल्व और six, six, two six are twelve, two five are ten, तो सिक्स बाई फाइव मतलब कि सिक्स रेशो फाइव, ये आपका आंसर हो गया, ये रेशो है उनका। ओके, सो होपफुली ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा कैसे बार ग्राफ ड्रॉ करना है, क्योंकि आगे आपके यही क्वेश्चन है। ये सिंगल बार ग्राफ है। अगला कॉन्सेप्ट है आपका डबल बार ग्राफ का। इसमें देखिए क्या करना होता है। The performance of a student in first term and second term is given. एक बच्चे की फर्स्ट टर्म में कैसी परफॉर्मेंस रही, डिफरेंट सब्जेक्ट के मार्क्स आपको दिए हुए हैं और सेकंड टर्म के दिए हुए हैं। आपको डबल बार ग्राफ शो करना है ऑब्वियसली, क्योंकि दो इन्फॉर्मेशन है, फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म दोनों के मार्क्स अलग अलग है, Hindi, English, maths, science and S S T. Okay, so एक आप वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे स्ट्रेट और उसके बाद एक straight horizontal line, one one centimetre की डिस्टेंस पर इनमें कट्स लगाएंगे। अब सबसे पहले एक्सिस को डिफाइन करना ज़रूरी है कि आप एक्स एक्सिस पर क्या लिखेंगे और वाई एक्सिस पर क्या लिखेंगे। एक्स एक्सिस पर हमारे होंगे सब्जेक्ट्स और उसमें हम बार्स देंगे। पहला, पहले को उसको खाली छोड़ दीजिए, सेकंड जो है हमारा ये इंग्लिश का है, नेक्स्ट भी रहेगा, नेक्स्ट हिंदी सब्जेक्ट है हमारा, सो ये हिंदी का है, next is of maths, उसके बाद साइंस और लास्ट में एसएसटी। ये सभी बार्स हो गए और वाई एक्सिस पर जो इन्फॉर्मेशन हम रखने वाले हैं वो होंगे आपके मार्क्स। फर्स्ट टर्म और second term different marks different जो है आपके बार्स बनेंगे उसमें, उससे शो करेंगे। सो these इस एक्सिस पर मार्क्स होंगे। चलिए अब सबसे पहले फर्स्ट टर्म में बच्चे के इंग्लिश में 67 मार्क्स हैं। अब ये इन्फॉर्मेशन अगर आप ग्राफ के ऊपर ड्रॉ करते हैं तो ऑब्वियसली आपको ये लाइंस लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसमें ऑलरेडी बहुत सारी लाइंस होती है। और यहाँ पर 10, 20, 30, 40 का गैप ले लेते हैं क्योंकि I think highest marks उसके 95 है, 100 तक हम इजीली कवर कर लेंगे। 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 एंड 100। 67 मार्क्स को शो करने के लिए ग्राफ के ऊपर 70 से तीन लाइन नीचे तक आपको लाइन ड्रॉ करनी है स्केल से। सो यहाँ से आप 70 से नीचे, थोड़ा सा नीचे यहाँ तक जाएंगे और यहाँ तक लाइन आप ड्रॉ करेंगे। ध्यान रखिएगा ये डबल बार ग्राफ है। डबल बार ग्राफ में एक ही बार में आपको दो इन्फॉर्मेशन शो करनी होती है। यहाँ पर फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म दोनों के मार्क्स आएंगे तो पहला वाला बार जो है वो हमारा हाफ में बनेगा। हाफ उस तक आप ये जो लाइन है इसके मिड मिड में वैल्यू लीजिए, मिड में एक और लाइन ड्रॉ करिए ऐसे। सो ये होगा आपका 67, 70 से नीचे, लेकिन 65 हाफ से बड़ा होना चाहिए नंबर आपका। ओके, नेक्स्ट फिर से ये हम इंग्लिश के ही मार्क्स देखेंगे, लेकिन ये जो मार्क्स हैं ये सेकंड टर्म के हैं और इसमें उसके मार्क्स आए हैं 70। तो इस बार को पूरा 70 तक ऊपर तक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, इसको तो बनाने की ज़रूरत नहीं है फर्स्ट को। और सेकंड लाइन आप ड्रॉ करेंगे यहाँ से, तो एक ही बार में दो आपकी इन्फॉर्मेशन होगी, स्ट्रेट लाइन, और इसको यहाँ से ज्वाइन कर देंगे। फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म दोनों की। यहाँ पर आपको दोनों लाइंस के लिए कोई की डिसाइड करनी पड़ती है जिससे कि पता लगे कि कौन से फर्स्ट टर्म के मार्क्स हैं, कौन से सेकंड टर्म के हैं। तो फर्स्ट टर्म वाले मार्क्स को सपोज करिए आप इसके अंदर जो डॉट्स हैं उनसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये डिज़ाइन आपने फर्स्ट टर्म के मार्क्स के लिए बनाया और सेकेंड टर्म के मार्क्स के जो बार्स होंगे उनके अंदर आप क्रॉस लगा दीजिए। कुछ भी ऐसे, फिर कई बार आप कलर से भी अलग अलग कलर से भी कलर कर सकते हैं इनको। ओके, सेकंड है हमारे हिंदी के फर्स्ट टर्म में है 72 मार्क्स, तो ये बार आप 72 तक लाइन लेके जाएंगे, 70 से दो लाइन ऊपर बार ग्राफ में, और अगर यहाँ पे आप बना रहे हैं तो थोड़ा सा ऊपर तक 70 से, यस, और इसको हाफ तक, क्योंकि फर्स्ट टर्म को हाफ ही बार देना पड़ेगा हमें।
Because एक बार में दो टाइप की इंफॉर्मेशन हमें शो करनी है। लाइक this यहाँ से ऊपर से आप ज्वाइन कर देंगे। ओके, और सेकेंड टर्म में उसके हिंदी में आए हैं 65 मार्क्स तो इसी के साइड में एक और बनेगा 65 मतलब 60 और 70 ये देखिए यहाँ पर ये है आपका 60 और 70 के बीच में ये लाइन जो है इसको स्ट्रेट यहाँ से देख लीजिए और यहाँ तक ये आपका सेकेंड उसका ग्राफ बनेगा इस तरीके से। एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करिए बिल्कुल मिडिल में और फिर उसको नीचे से ज्वाइन कर दीजिए। लाइक this okay और फिर इसमें की ड्रॉ कर दीजिए फ़र्स्ट वाले, क्योंकि हमारे फ़र्स्ट टर्म के मार्क्स है। फ़र्स्ट टर्म के लिए हम लोग डॉट्स ले रहे हैं यहाँ पर। और सेकंड टर्म में हमने क्रॉसेस फिल किए हैं, सो इस तरीके से। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट मैथ्स में 88 फ़र्स्ट टर्म में 95 सेकंड टर्म में। सो 88 मतलब 90 से थोड़ा सा नीचे तक, यानी कि लगभग 90 से दो नंबर नीचे आपके ग्राफ में यहाँ तक, इतनी हाइट तक आपका बार जाएगा ये लाइक this और हाफ़ से बनाना है आपको। तो ये हो गया आपका 88 अप्रॉक्स, थोड़ा सा और ऊपर तक ले जाना पड़ेगा। ओके, ऊपर से अब इसको क्लोज कर देते हैं। नेक्स्ट उसके मार्क्स आए हैं 95 सेकेंड टर्म में, मतलब 90 और 100 के बीच में। तो इसको ही फ़र्स्ट लाइन को तो यहीं से हम थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे ऊपर की तरफ़, लाइक this 95 हम्म और सेकेंड लाइन पूरी ड्रॉ करेंगे नीचे से 95 यहाँ तक की हाइट तक के लिए। ओके, और फिर इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। ये है आपका सेकेंड टर्म के मार्क्स। कीज बना दीजिए, इससे फ़र्स्ट में हम सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं। ओके, और सेकंड में क्रॉस सेकंड टर्म के लिए। इसकी की भी इनफैक्ट हमें बनानी होती है साइड में। यहाँ पर आप यहाँ पर की बनाएँगे कि हम जो हमारे इसमें जो डॉट्स वाले बार्स हैं वो शो कर रहे हैं मार्क्स इन फ़र्स्ट टर्म, और जो क्रॉस वाले हैं वो शो कर रहे हैं marks in second term. Okay, next next है साइंस। साइंस में पहले 81 मार्क्स है फ़र्स्ट टर्म में उसके, तो 81 मतलब 80 से ऊपर तक आप बनाएँगे। Okay, second line also half से, क्योंकि फ़र्स्ट टर्म के मार्क्स हैं 81 और सेकेंड टर्म में है 85, तो इसी को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दीजिए सेकेंड लाइन को 90 और उसके बीच तक, straight line and then like this. Okay, next last है S S T seventy three and seventy five. Seventy three में 70 से तीन ऊपर, ये स्केल से आप देख के कर लेंगे। यहाँ पे शायद थोड़ा सा अप्रॉक्सीमेट ही वैल्यू आ रही होगी, 73 क्लोज एंड 75, उससे बस दो ही नंबर ऊपर ऐसे। ओके, ये कंप्लीट होता है आपका क्वेश्चन।
तो इस तरीके से ये आपका ग्राफ बनेगा। इसको हम बोलते हैं डबल बार ग्राफ, क्योंकि एक्चुअली में एक ही बार में, एक ही इसमें आपने दो इन्फॉर्मेशन शो की है कि दो डिफरेंट टर्म्स के कितने मार्क्स हैं उसके। ओके, चलिए अब क्वेश्चंस देखते हैं इसके बेसिस पर क्या पूछे हुए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, how, uh, in which subject has the child improved his performance the most. किस सब्जेक्ट में बच्चे ने सबसे ज़्यादा अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया है? अगर आप देखें फर्स्ट इसमें थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट है, ग्राफ थोड़ा सा ऊपर है। हिंदी में बहुत कम डाउन हुई है इनफैक्ट परफॉर्मेंस। मैथ्स में काफ़ी इंप्रूवमेंट है, सबसे ज़्यादा गैप यहीं पर हमें दिखाई दे रहा है क्योंकि मैथ्स में 88 थे उसके मार्क्स, फिर 95, यानी कि, अ, उसने 7 मार्क्स ज़्यादा लाया है वो अभी। तो किसमें सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट है? इन मैथ्स, इन मैथ्स एक आंसर हो जाएगा। In which subject is the improvement the least, किस सब्जेक्ट में इंप्रूवमेंट हुई है लेकिन सबसे कम इंप्रूवमेंट है? एसएसटी में, क्योंकि यहाँ पर 73 से 75 बस 3 का ही गैप है। So in social science, in SST social studies और SSC social science. Okay, next is has the performance gone down in any subject, क्या किसी सब्जेक्ट में परफॉर्मेंस डाउन भी गई है? Yes, in Hindi, in Hindi. चलिए आगे आते हैं। Next question is consider the this data collected from the survey of a colony. एक कॉलोनी का सर्वे किया गया और ये डेटा कलेक्ट किया है। फेवरेट स्पोर्ट, हमने, अ, 5 स्पोर्ट्स लिए, cricket, basketball, swimming, hockey and athletics. पूछा कि कितने लोग इन, अ, स्पोर्ट्स को देखते हैं और कितने लोग इनमें पार्टिसिपेट करते हैं, उसकी ये इन्फॉर्मेशन है। आपको डबल बार ग्राफ बनाना है, एक ही बार ग्राफ पर दोनों इन्फॉर्मेशन शो करनी है। तो ये हमारा ग्राफ रेडी है। यहाँ पर इन्फॉर्मेशन है आपकी रिगार्डिंग फेवरेट स्पोर्ट्स, तो नीचे यहाँ पर आप लिख देंगे एक्स एक्सिस पर फेवरेट स्पोर्ट्स और नंबर ऑफ पीपल आप लोग वाई एक्सिस पर शो करने वाले हैं। सो यहाँ पर आप लिखेंगे नंबर ऑफ पीपल। सबसे पहले बार्स डिसाइड कर लीजिए स्पोर्ट्स के। फर्स्ट बार को हम लोग फ्री छोड़ेंगे, सेकंड रहेगा क्रिकेट का, क्रिकेट, नेक्स्ट होगा हमारा बास्केटबॉल, नेक्स्ट होगा स्विमिंग, एक खाली छोड़ना है यहाँ पर, नेक्स्ट फ्री रहेगा, नेक्स्ट होगा बास्केटबॉल, नेक्स्ट फ्री रहेगा, नेक्स्ट होगा स्विमिंग, उसके बाद होगा हॉकी और उसके बाद होगा एथलेटिक्स, ये वाला। ओके, और डबल बार ग्राफ है तो हाफ हाफ करके ऑब्वियसली हम बनाएंगे। अब स्केल देखते हैं, स्केल में मैक्सिमम वैल्यू 1240 है। अब 10 20 30 आप नहीं ले सकते, आपको 100 200 300 ऐसे लेना पड़ेगा। सो ये होगा हमारा 100, this will be 200 300 400 500 600। अगर आपको 1240 शो करना है सो 1300 तक आपको जाना पड़ेगा। 600 700 800 900 1000 1100 1200 एंड 1300। ओके, स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्रिकेट। क्रिकेट में क्रिकेट को 1240 पीपल देखते हैं और पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट सिर्फ 620 करते हैं। तो चलिए 1240 यानी कि यहाँ पर आप 1200 से चार लाइन ऊपर अपने ग्राफ में वहाँ तक इसको एक्सटेंड करेंगे क्रिकेट वाली लाइन को, फर्स्ट जो है आपका। तो चार ऊपर, हाफ से थोड़ा सा नीचे रखिएगा बस, ओके। और इसको मिड से, क्योंकि हमें डबल बार ग्राफ बनाना है, एक और लाइन यहाँ पर शो करनी है, सेकंड इन्फॉर्मेशन भी इसी में ही होगी। तो ये हो जाएगा आपका 1240। नेक्स्ट पार्टिसिपेट कितने करते हैं क्रिकेट में ही 620, मतलब 600 से दो लाइन ऊपर तक आप सेकंड ग्राफ बनाएंगे। सो यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए और उसको नीचे से ज्वाइन कर दीजिए। ओके, अब दोनों में अलग अलग कीज़ आप बनाएंगे। कोई भी सपोज करिए जो पार्टिसिपेटिंग है उसके बार को आप ये डिज़ाइन दे रहे हैं, नीचे हम कीज़ में लिख भी देंगे कि ये वाला जो डिज़ाइन है ये हमारे जो लोग क्रिकेट देखते हैं उनके लिए है, और पार्टिसिपेटिंग को खाली छोड़ दीजिए। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट स्पॉट है हमारा बास्केटबॉल। बास्केटबॉल को 470 लोग जो है वो देखते हैं, they watch it. तो 400 से सात नंबर ऊपर, मतलब 500 से 330 नीचे, हाफ से थोड़ा सा ऊपर तक बनेगा ये, 400 से 500 से थोड़ा सा नीचे तक, इस तरीके से straight line. Second also mid से लेंगे हम लोग, ओके ज्वाइन कर देते हैं, यस ठीक है। आ, देखते आ, इस स्पोर्ट को जो लोग खेलते हैं इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, they are 320, तो 300 से दो लाइन ऊपर आपके ग्राफ में यहाँ तक आपका जो है वो सेकेंड स्पोर्ट हो जाएगा। ओके, फर्स्ट में क्योंकि हमने की बनाई है सो ये हम लोग पार्टिसिपेटिंग का कर देते हैं। नेक्स्ट है स्विमिंग में 510, सो 500 से 10 ऊपर 510 ये आपके थर्ड जो स्पोर्ट है स्विमिंग उसका ग्राफ है, और पार्टिसिपेट 320 करते हैं, so it will be 300 से 20 ऊपर। चलिए नेक्स्ट है हमारा next sport is hockey. Hockey में 430 students they people watch it, approx इतना इसका फर्स्ट ग्राफ होगा। 250 इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, सो 250 ये हाफ अप्रॉक्स यहाँ तक आ जाएगा आपका। नेक्स्ट, अच्छा इसमें की बना देते हैं अपनी। नेक्स्ट है हमारा लास्ट स्पॉट एथलेटिक्स, 250 इसको इसको वॉच करते हैं एंड 105 इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। सो 105 मतलब वन से भी थोड़ी छोटी लाइन इसकी बनेगी, like oh sorry, okay like this. ये है आपका डबल बार ग्राफ आपके स्पोर्ट्स का, कितने लोग देखते हैं और कितने लोग पार्टिसिपेट करते हैं। अब इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन देखिए क्या है।
सबसे पहला क्वेश्चन है which sport is most popular, कौन सा स्पोर्ट सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, किसका बार ग्राफ जो है वो सबसे ऊपर तक गया हुआ है। की बना दीजिएगा यहाँ पर ज़रूर, की है यानी कि जिसमें हमने ऐसे किया है, ये है पार्टिसिपेटिंग वाले और जो खाली है ये है हमारा वॉचिंग वाले। तो कौन सा स्पोर्ट सबसे ज़्यादा पॉपुलर है? क्रिकेट, क्योंकि उसका ग्राफ सबसे ज़्यादा ऊपर तक है, क्रिकेट। कौन सा सबसे ज़्यादा प्रेफर्ड स्पोर्ट है वॉचिंग में या फिर पार्टिसिपेटिंग में? Again cricket. लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन में आपको चैप्टर थर्ड, इसी चैप्टर के 3.1 टेबल से ग्राफ ड्रॉ करना है। This you have to do yourself. So that's all students, इसी के साथ एक्सरसाइज आपके फिनिश होती है। होपफुली ग्राफ रीड करना और ड्रॉ करना आपको ज़रूर आ गया हो। कुछ नहीं है, यहाँ पर हमेशा एक्स एक्सिस पर आप इन्फॉर्मेशन लिखेंगे, वाई एक्सिस के ऊपर नंबर्स लिखेंगे। नंबर्स में बस थोड़ा सा स्केल का ध्यान रखिएगा, जैसे यहाँ पर हंड्रेड्स में नंबर्स हैं तो हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड का गैप लेना सही रहेगा रादर देन टेन, ट्वेंटी, थर्टी या फिर ट्वेंटी, फोर्टी, सिक्सटी। और गैप्स जो है हमेशा वो वन टू फाइव के उसी में चलते हैं, one two five, ten, twenty, fifty, hundred, two hundred, five hundred, thousand, two thousand, five thousand. इसके अलावा कोई गैप, कोई और गैप आप ग्राफ में नहीं ले सकते। So that's all, thank you so much for watching.